नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारे यूटूब चैनल में दोस्तों आज किस वीडियो को लाज तक जरूर देखिएगा बिल्कुल असकिप मत किजिएगा क्योंकि आज मैं आपको गूगल फोटोज की फाइप एसे सिक्रेट सेटिंग की बारे में बताऊंगा ज तो दोस्तों गूगल फोटोज की फाइप सिक्रेट सेटिंग जानने के लिए अपने फोन में गूगल फोटोज नाम की एप स्कोपिंग किजिएगा दोस्तों सायद आपने कभी ना कभी जरूर महसूस किया होगा कि आप अपने फोन में एक जीबी डाटा यूज भी नहीं करते हैं लेकिन आपकी वो एक GB डाटा खतम हो जाती है तो उसका रिजन है यह Google Photos जी हां दोस्तो आपने सही सुना उसका रिजन है यह Google Photos होता क्या है कि जब भी हम अपने फोन में Google Photos नाम की app में अपनी email ID और password डलके account create करते तो हमारे फोटो और वीडियो गोगल फोटो पे आटोमैटिक db हीड कोते रहता है यदि हम अपने फोन से एक जी वी की वीडियो सूठ करते हैं और वा वीडियो हमारी फाइल मेनेजر में रहती है तो File Manager से Google Photos पे एक GB के वीडियो अपलोड होने लगती है जिसे हमारी एक GB डाटा खतम हो जाती है इसे समझने के लिए आपको यहाँ पर क्लिक करना होगा इस तीन लाइन पर तो क्लिक किजेगा यहाँ पर यसे अब subject अब क्लिक करदेने के बाद आपको यहाँ पर एक option दिखलाई दे रहा होगा Settings का तो कुलिक किजेगा यहाँ पर Settings पर fighting पर क्लिक कर्देने के बाद यहाँ पर आपको उप्षान मिलता है बैककप & Sync जैसे कर देख रहें कि आप लिखा हुआ है backup and sync तो क्लिक किजिएगा यहां पर तो दोस्तो backup and sync हमारी फून में default टूप से on रहता है backup and sync on रहने से होता क्या है कि जब भी हम photo या video कोई shoot करते हैं तो default टूप से automatic यह google photos पे upload होने लगती है उसके बाद यहां पर आपको option दिखलाई दे रहा होगा mobile data usage यहां पर आपको क्लिक करना होगा mobile data and usage पर तो दोस्तों यहां पर देख रहे हैं कि mobile data and usage यहां पर unlimited है जिससे होगा कि जब भी हम यहां कोई photo या video अपने phone से shoot करेंगे तो जितने MB के वो होगी वो सभी के सभी हमारे Google photos पे upload हो जाएंगी जिससे हमारी काफी data खर्च होंगी तो यहां पर आप इसे अपने उनसार से set कर सकते हैं यहां पर no data भी आप set कर सकते हैं no data पर click कर देने से आपकी photo या फिर वीडिय यूज करेगी बाकी आपको नहीं यूज करेगी दोस्तों यहां पर अगली ट्रिक के बात करें तो कुछ अलहाक लोग होते हैं जो आपकी Google photos की सारी photos अपने phone में देखते हैं मतलब कि इसे आसान भासा में कहें तो आपकी Google photos को hack कर लेते हैं दोस्तों यह Google photos की एक feature है जिससे आप अपनी गेलेरी के photo को share कर सकते हैं लेकिन कुछ लोग इसका गलत इस्तमाल करते हैं इसे जानने के लिए आप करते हैं तो दोस्तों यहां पर आपनी photos की gallery को share कर सकते हैं अपने दोस्तों में तो कुछ गलत लोग यहीं इसका फैदा उठा लेते हैं और यहाँ पे आपकी फोन मांगके और अपनी email ID चुपके से डालके आपकी सारी फोटोज को देखते रहते हैं तो यहाँ पे इससे बचने के लिए आपको जरूर चेक करना चाहिए कि आपके फोन में कहीं एसा तो कुछ लोग नहीं किये हुए हैं जिससे कि आपकी फोटो कोई और देखे तो यदि आपकी फोन में एसा इंटरफेस मिल रहा है तो ठीक है आपकी Google फोटोज हैक नहीं आप अपने उस दोस्त को इमेल डेस डालेंगे तो इसके जीमेल पर एक मेल जाएगा जिसे एकसेप्ट करना होता है एकसेप्ट करने का आपकी Google फोटोज की सारी फोटोज अपने फोन के गूगल फोटोज में देख सकता है दोस्तों इसके बाद अगला अप्शन है ग्रू जिसे आपकी फेस को डिड़क्ट करके आपकी फेस को अलग फोल्डर में कर देगा और आपकी दोस्त को एक अलग फोल्डर में कर देगा या फिर अलग अलग जाते हैं जैसे घूमने कहीं जाते हैं तो उस प्लेसे के अंसार अलग अलग फोल्डर बनता जाएगा तो इसे जानने के लिए यहां पर क्लिक करते हैं इस तीन लाइन पर क्लिक कर देने के बाद आ जाना है सेटिंग में सेटिंग में आ जाने के बाद यहां पर आपको क्लिक करना है ग्रूप सीमिलर फेस पर तो दोस्तों डिफाल्ट रूप से यह ओफ रहता है इसे आपको ओन कर देना ह यहां पर on करने के बाद यहां पर okay पर क्लिक करना है और आना है back और आपको आ जाना है album में तो जैसा कि आप देख रहे हैं कि यहां पर album में एक अलग-अलग फोटो का अलग-अलग album क्रियेट हो चुका है दोस्तों इसके बाद इसमें सबसे मज़ेदार फिचर करें तो यदि आपकी फोटो डिलेट भी हो जाती है तो आप बिना किसी एपस के उसे चुटकियों में रिकभर कर सकते हैं चुटकियों में उसे वापस ला सकते हैं पर इकजमपल के लिए मैं इस फोटो को डिलेट करता हूँ तो यह फोटो हमारे यहां से अब डिलेट हो जाता है जैसे आप देख रहें कि यह फोटो यहां पर नहीं दिखलाई दे रहा है तो इसे वापस रिकभर करने के लिए यहां पर आपको क्लिक करना होगा इस तीन दिन तक रहता है, 60 दिन तक आप उसे recover नहीं करते हैं तो यहां से permanently delete हो जाता है, तो उसे recover करने के लिए इस photo पर click करते हैं और इसके बाद आपको click कर देना होगा तो आते हैं बैक और यहां पर देखते हैं कि वो फिर से हमारा फोटो आ चुका है अब दोस्तो अगले ट्रिक की तरफ बढ़ने से पहले अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किये तो लाइक कर दीजिए और साथी चैनल को सस्क्राइब करके बेल आइकोन को प्रेस कर दीज तो दोस्तो अगला ट्रिक यह है कि फोटो में कुछ अब्जेक्ट है और आपको नहीं समझ में आ रहा है कि वो क्या है तो गूगल लेंस की मदद से आप जान सकते हैं उसके बारे में पता लगा सकते हैं फोर इंपल के लिए मैं इस फोटो को ओपन करता हूं तहां पर हम य पते हैं और यहांँ पे इस फोटो की घूगल पर सरच करके जान सकते हैं कि यह कौN सा बढ़ है और इसके बारे में पोरी डिटेल हासिल कर सकते हैं तो ये थी Google Photos की 5 secret setting दोस्तों आप comment में जाके जरूर बताएगा कि आपको कौन सी setting सबसे ज्यादा पसंद आए उमीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो समझे में आई होगी और आपके कांद की होगी अगर वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक किजएगा शेयर किजएगा अपने दोस्तों मुवाट से फेस्बूक ग्रूप में और यसे ही सिंपल सिंपल वीडियो में अपने चैनल पे लेकर आते रहता हूँ तो आप मेरे चैनल को जरूर सस्क्राइब किजएगा मिलती है कि ने वीडियो में तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा बाई